नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे की फंगोटे का टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, फंगोटे का टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और फंगोटे का टैबलेट की वज़से क्या साइड इफे टैबलेट के अंदर सौल्ट कंपोजिशन तर्बिनाफाइन 250 Mg होता है। फंगोटे का टैबलेट एक एंटी फंगल दवा है। फंगोटे का टैबलेट का उप्योगत वचा पर या नाखुनों में फंगल इंफेक्शन होने पर किया जाता है। वचा पर फंगल इंफेक्शन होने पर वचा पर रैड या सफेद रंग के धब्बे होना, वचा पर खुजली वजलन होना, वचा पर रैशेस होना, वचा पर दाध होना, वचा का पप्री बन कर उतरना, वचा में जखम होना और वचा का कुछ हिस्सा सफेद वन नर्म होना आ Side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में फंगोटे का टैबलेट की वज़ा से कोई side effects नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में फंगोटे का टैबलेट की वज़ा से कुछ side effects हो सकते हैं. जैसे सिरदर्ध होना, दस्त होना, त्वचा पर रैशेस होना, त्वचा पर खुजली होना, लिवर में सूजन होना, मुह का स्वाद खराब होना, उल्ती आने का मन होना, पेट दर्ध होना और पेट से गैस निकलना आदी side effects फंगोटे का टैबलेट की वज़ा से हो सकते हैं. ज्यादा लंबे समय तक फंगोटे का टैबलेट को लेने से लिवर डैमेज भी हो सकता है, अब हम डिसकस करेंगे कि फंगोटे का टैबलेट को कैसे लेना recommended होता है, फंगोटे का टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया ज आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर फंगोटे का 250 mg टैबलेट को दिन में एक बार ही लेने की सलाह देते हैं। को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि फंगोटे का टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। फंगोटे का टैबलेट को लंबे समय तक लेने से यानि लगातार एक साल या उससे अधिक समय तक लेने से मुह का स्वाद और शरीर की सुंगने की क्षमता स्थाई रूप से डैमेज हो सकती है। यदि किसी व्यक्ति को फंगोटे का टैबलेट को लेते समय मुव का स्वाद और शरीर की सुंगने की क्षमता ज्यादा प्रभावित होती है, तो ऐसे व्यक्तियों को फंगोटे का टैबलेट को डॉक्टर से सला लेकर तुरंत ही बंद कर देना चाहिए. अगर किसी व्यक्ति को लिवर की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए. क्योंकि फंगोटे का टैबलेट लिवर की समस्याओं को ज्यादा गंभीर बना सकती है। अभी इसके बारे में परियाप्त देटा अवेलेबल नहीं है कि फंगोटे का टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुचाती है या नहीं. इसलिए ज्यादातर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को फंगोटे का टैबलेट को न लेने की ही सलाह देते हैं। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को फंगोटे का टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका फंगोटे का टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं